गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हमने chapter number six fraction start किया हुआ है। आज हम एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट ट्वेल्व करेंगे। ये लास्ट एक्सरसाइज है, ये आपको अपनी नोटबुक में करनी है। ठीक है? आज हम करेंगे इस exercise two six point twelve six point twelve का क्वेश्चन नंबर वन है। Exercise six point twelve question number one is a book has two fifty pages एक बुक में टू हंड्रेड फिफ्टी पेजेस हैं। Meenakshi has read two fifth of it Meenakshi ने जिसमें से टू फिफ्थ रीड कर लिए हैं। How many pages did Meenakshi read Meenakshi ने कितने पेजेस रीड किए हैं? And how many pages are left और कितने पेजेस लेफ़्ट रह गए? मतलब लेफ़्ट का मतलब क्या होता है? बच गए हैं। कितने पेजेस लेफ़्ट है मतलब जो नहीं पढ़े। मीनाक्षी ने टू फिफ्थ रीड किए हैं। टू फिफ्थ को हमें नंबर में निकालना है मतलब एक्चुअल में उसने कितने रीड किए हैं और कितने उसके रह गए हैं। तो हम क्या लिखेंगे? सबसे पहले सॉल्यूशन है हमारा ये। अब बुक हैज़ पेजेस बुक में कितने पेजेस हैं? टू फिफ्टी पेजेस कितने पेजेस हैं? टू हंड्रेड फिफ्टी पेजेस और मीनाक्षी ने रीड कर लिए हैं। कितने रीड कर लिए हैं? Two fifth two fifth pages read कर लिए हैं। टू फिफ्टी में से टू फिफ्थ पेजेस रीड कर लिए हैं। तो हमें पहले क्या फाइंड आउट करना है? How many pages did Meenakshi read Meenakshi ने कितने पेजेस रीड कर लिए हैं? तो हमें क्या निकालना है? Total number of the pages Meenakshi read हमें क्या फाइंड आउट करना है? Total number of pages Meenakshi read कि total number of the pages जिसने मीनाक्षी ने रीड किए हैं। तो हम क्या करेंगे? Two fifty multiply two fifth करेंगे, क्योंकि टू टोटल का ही तो टू फिफ्थ उसने रीड किए हैं। टोटल पेजेस कितने हैं? टू फिफ्टी टू फिफ्टी का उसने टू फिफ्थ रीड किए हैं। क्या किया उसने टोटल का? टू फिफ्थ ही तो रीड किया है। तो हम क्या करेंगे? टू फिफ्टी का टू फिफ्थ मतलब टू फिफ्टी की मल्टीप्लाई कर देंगे टू फिफ्थ से, ठीक है? तो फाइव वन जा फाइव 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 जा twenty five, zero as it is. Five one जा फाइव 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 जा twenty five, zero as it is. अब ये फिफ्टी और ये टू, इन दोनों की मल्टीप्लाई करो न्यूमिरेटर में फिफ्टी टू ज़ा हंड्रेड, फिफ्टी टू ज़ा हंड्रेड हंड्रेड पेजेस उसने रीड कर लिए हैं। मीनाक्षी ने कितने पेजेस रीड कर लिए हैं? हंड्रेड पेजेस। नेक्स्ट पार्ट है how many pages are left कितने पेजेस लेफ़्ट हैं? मतलब कितने पेजेस बचे हुए हैं जो मीनाक्षी ने रीड नहीं किए। तो हम टोटल नंबर ऑफ़ पेजेस में से जितने पेजेस रीड किए हैं total number of the pages में से जितने पेजेस रीड कर लिए हैं, अगर उनको माइनस कर देंगे तो लेफ़्ट पेजेस निकल आएँगे जो उसने मीनाक्षी ने रीड नहीं किए हैं। तो हम क्या करेंगे टू फिफ्टी में से हंड्रेड पेजेस माइनस कर देंगे तो आंसर क्या आ जाएगा one hundred fifty. Two fifty pages में से हंड्रेड पेजेस माइनस कर देंगे तो आंसर क्या आएगा टू वन हंड्रेड फिफ्टी। देखो उसने कहा था total number of the pages are left, जितने पेजेस लेफ्ट रह गए हैं उनका निकालना था नंबर। तो जितने टोटल नंबर ऑफ पेजेस थे और जितने रीड कर लिए हैं, अगर हम उन दोनों को माइनस कर दें तो आंसर आएगा total number of the pages are left, कि जितने नंबर ऑफ द पेजेस उसने अब तक रीड नहीं किए हैं। ये था आपका क्वेश्चन नंबर वन। अब करते हैं question number two. Question number second is if each notebook weight is one one by four K G, K G means kilogram, अगर एक नोटबुक का weight one one by four K G है, what would be the weight of eleven notebooks. तो what would be the weight of eleven notebooks. बेटा ये चीज़ एक कंसेप्ट है, ये क्लियर कर लो। अगर हमें मोर देन वन का फाइंड आउट करना हो तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। क्या यहाँ पे इलेवन है तो मतलब वन से ज़्यादा है ना, तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। जब हमें वन का दे रखा हो और ज़्यादा का निकालना हो, ईच है मतलब वन का हमें दे रखा है और मोर देन वन का हमें फाइंड आउट करना है, वन की वैल्यू दे रखी है, ईच नोटबुक की वैल्यू दे रखी है और हमें ज़्यादा की निकालनी है, इलेवन नोटबुक की निकालनी है, मोर देन वन है, तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। ठीक है, सॉल्यूशन है अब इसका, इफ़ ईच नोटबुक वेट, तो हम यहाँ लिख देंगे if each notebook weight is, each notebook का वेट क्या है, one one by four K G. ठीक है, what would be the weight of eleven notebook, what would be the weight of eleven notebook, हमें क्या फाइंड आउट करना है, इलेवन नोटबुक का वेट। तो हम लिखेंगे the weight of eleven notebooks are, the weight of eleven notebooks are. तो इलेवन नोटबुक का वेट कैसे निकालेंगे, वन वन बाई फोर को इलेवन से क्या कर देंगे, multiply. One one by four को इलेवन से करेंगे multiply. One one by four को इलेवन से मल्टीप्लाई कर, करेंगे। सबसे पहले one one by four mixed fraction है, इसको, इसका फ्रैक्शन सॉल्व करो। डिनोमिनेटर में फोर एज इट इज, फिर न्यूमिनेटर में वन और फोर की मल्टीप्लाई और वन प्लस। ठीक है, फोर वन जा फोर और plus one, four, four one जा four plus one five, five by four, five by four आ गया। वन वन बाई फोर को सॉल्व करके तो फाइव बाई फोर की इलेवन से मल्टीप्लाई करो, न्यूमिनेटर एक साथ मल्टीप्लाई कर दो, डिनोमिनेटर की एक साथ, फाइव बाई इलेवन न्यूमिनेटर में, फोर डिनोमिनेटर में, तो इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, फोर वन ज़ा फोर। अब इसको डिवाइड करो तो आंसर आएगा thirteen three by four K G. Eleven notebook का वेट है thirteen three by four K G. क्या है, thirteen three by four K G. ठीक है, अब हम करेंगे question number three. Question number three is The product of two fraction is, two fractions का प्रोडक्ट दिया हुआ है ten five by eight. Product दे रखा है टू फ्रैक्शंस का ten five by eight. If one of the fraction is five five by eight, उसने बोला अगर वन ऑफ द फ्रैक्शन हमारी फाइव फाइव बाई एट है तो हमें अदर फ्रैक्शन फाइंड आउट करनी है। क्या फाइंड आउट करनी है? अदर फ्रैक्शन। तो हम क्या करेंगे, देखो प्रोडक्ट दे रखा है, प्रोडक्ट मैंने आपको बताया है प्रोडक्ट क्या होता है, जब दो फैक्टर की मल्टीप्लाई होती है तो जो आंसर निकल कर आता है उसको क्या कहते हैं, प्रोडक्ट। ठीक है, जब दो फैक्टर की मल्टीप्लाई होती है तो जो आंसर निकल कर आता है, या दो नंबर की मल्टीप्लाई होती है तो आंसर निकल कर आता है उसको कहते हैं प्रोडक्ट। तो उसने बोला one of the fraction is five five by eight, मतलब वन है फाइव फाइव एट, मुझे दूसरा नहीं पता कि मैंने किससे मल्टीप्लाई करी कि मेरा ten five by eight answer आ गया। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, मुझे दूसरा फाइंड आउट करना है कि मैं फाइव फाइव बाई एट की किससे मल्टीप्लाई कर मैंने की है जो मेरा ten five by eight answer आया है। तो कैसे फाइंड आउट करूँगी, इसका मतलब ये वन नंबर तो हमें दे रखा है, हमें अदर निकालना है, तो मुझे क्या फाइंड आउट करना है, अदर। तो मैं क्या करूँगी, टेन फाइव बाई एट, यहाँ पे ये मल्टीप्लाई में है, यहाँ जाकर क्या हो जाएगा, डिवाइड में। कहाँ हो जाएगा, यहाँ जाकर डिवाइड में। दोनों मिक्स्ड फ्रैक्शन है, पहले तो उनकी फ्रैक्शन सॉल्व करो। मैंने आपको पूरे चैप्टर में फ्रैक्शन सॉल्व करना सिखाया, आई होप आपको आता होगा और आपको अच्छे से समझ आ भी गया होगा। तो एट डिनोमिनेटर में as it is, ten multiply eight plus five, तो यहाँ पे भी नेक्स्ट वन में भी eight as it is, five multiply eight plus five as it is, और ये साइन डिवीज़न का भी एज इट इज़. अभी मैंने आपको लास्ट एक्सरसाइज में भी डिवीज़न के बारे में बताया। टेन एट ज़ा एटी प्लस फाइव एट्टी फाइव, एट फाइव एट ज़ा फोर्टी प्लस फाइव, ऐसे हो गया फोर्टी प्लस फाइव, दोनों के डिनोमिनेटर में एट। ठीक है, अब क्या होगा, ये eighty plus five eighty five, forty plus five forty five by eight. अब ये हमारा सोल्व हो गया, मिक्स्ड फ्रैक्शन खत्म हो गई। अब हम मैंने क्या बताया था, इधर वाली टर्म का क्या कर देते हैं, रेसिप्रोकल। पर कब करते हैं रेसिप्रोकल, जब हमें डिवीज़न दे रखा हो, जब हमें डिवीज़न दे रखा हो तब हम इधर वाली टर्म का क्या कर देते हैं, रेसिप्रोकल। ठीक है, तो reciprocal of forty five by eight, forty five by eight का रेसिप्रोकल क्या होगा, मैंने आपको बताया था रेसिप्रोकल क्या होता है, टॉप चला जाता है बॉटम में और बॉटम चला जाता है टॉप में। तो फोर्टी फाइव बॉटम में चल जाएगा और एट चल जाएगा टॉप में। तो फोर्टी फाइव बाई एट का रेसिप्रोकल क्या है, एट बाई फोर्टी फाइव। तो कैसे करेंगे, eighty five by eight, sign change हो जाएगा रेसिप्रोकल होती ही, डिवाइड किस में कन्वर्ट हो जाएगा, मल्टीप्लाई में, और reciprocal forty eight, forty five by eight reciprocal होकर क्या आया था, एट बाई फोर्टी फाइव। ठीक है, अब इनको कट करो, एट वन ज़ा एट, एट वन ज़ा एट, फोर्टी फाइव और एट्टी फाइव कैसे कट होंगे, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, थ्री बचते हैं फिर फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। अब न्यूमिरेटर में क्या है, सेवनटीन मल्टीप्लाई वन और डिनोमिनेटर में one multiply nine. Seventeen one जा सेवनटीन, नाइन वन जा नाइन। सेवनटीन और नाइन को आप डिवाइड करोगे तो आंसर आएगा वन एट बाई नाइन, ठीक है। तो मतलब अदर फ्रैक्शन हमारा क्या निकल कर आया, one eight by nine. Other fraction is one eight by nine. ये हुआ क्वेश्चन नंबर थ्री। अब हम करते हैं question number four. Question number four is how many one fourth are there in five. कितने वन फोर्थ हैं फाइव में, ठीक है। हमें क्या निकालना है, वन फोर्थ, और कितने में निकालने हैं, फाइव में। To find one fourth in five, हमें क्या फाइंड करना है, वन फोर्थ किसमें फाइंड आउट करना है, फाइव में। तो इसका मतलब इक्वेशन का मतलब क्या, इक्वेशन क्या बनी, फाइव को हम किससे डिवाइड कर देंगे, वन फोर से। फाइव को किससे डिवाइड कर देंगे, वन फोर से। तो रेसी, मैंने आपको बताया था जब डिवीज़न का साइन हो तो इधर वाले टर्म का क्या हो जाता है, reciprocal. The reciprocal of one four is four. Denominator top चला जाएगा बॉटम में और बॉटम चला जाएगा टॉप में। ये टॉप चला गया बॉट, ये बॉटम चला गया टॉप में और टॉप वाला चल गया बॉटम में। इसके नीचे हम वन भी लगाएंगे तो फोर का फोर ही आएगा, four by one equal four ही होता है। तो क्या हो जाएगा अब, फाइव तो एज इट इज, डिनोम ये डिवाइड का साइन बदल जाएगा मल्टीप्लाई के साइन में, और वन बाई फोर का रेसिप्रोकल है फोर और यहाँ पे रेसिप्रोकल आ जाएगा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो आंसर is आपका ट्वेंटी, ठीक है। अब है next question, question number five, last question है आपका question number five. Question number five is Mukul walks four one by four kilometre. Mukul walk करता है four one by four kilometre, ये भी आपका मिक्स्ड फ्रैक्शन है, ठीक है। एवरी डे, एवरी डे वो वॉक करता है, ठीक है, four one by four kilometre. What distance does he walk in fifteen days, तो वो फिफ्टीन डेज में कितना डिस्टेंस कवर करता होगा। देखो ध्यान से, एवरी डे मतलब एक दिन का दे रखा है और मुझे फिफ्टीन डेज का निकालना है, मीन्स मोर देन वन का फाइंड आउट करना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई। जब यहाँ पे मोर देन वन का फाइंड आउट करना हो तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। तो सॉल्यूशन क्या है, Mukul walks every day, every day कितना वॉक करता है, four one by four kilometre. He walks in fifteen days, fifteen days में कितना वॉक करेगा वो, फोर वन बाई फोर को फिफ्टीन से क्या कर दो, मल्टीप्लाई। अब देखो फोर वन बाई फोर को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई ऐसे तो हो नहीं सकती, मिक्स्ड फ्रैक्शन है, मिक्स्ड फ्रैक्शन को पहले सॉल्व करो। Four as it is denominator में मल्टीप्लाई करो फोर की फोर से और प्लस कर दो वन।
और मल्टीप्लाई फिफ्टीन। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन प्लस वन, डिनोमिनेटर में फोर एज इट इज़, यहाँ पे फिफ्टीन एज इट इज़, ठीक है। उसके बाद sixteen plus one, sixteen plus one क्या होता है, seventeen by four multiply fifteen. अब न्यूमिरेटर की मल्टीप्लाई करो, सेवनटीन मल्टीप्लाई फिफ्टीन और डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर में ओनली फोर ही है। सेवनटीन मल्टीप्लाई फिफ्टीन तो फोर से कट होता ही नहीं है, तो सेवनटीन और सेवनटीन और फिफ्टीन के आप मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर क्या आएगा, two hundred fifty five divide by four, ठीक है। इन दोनों को सॉल्व करोगे डिवाइड कर कर, इन दोनों को डिवाइड कर कर सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, डिवाइड कर कर सॉल्व करने पे आएगा आपका sixty three three by four kilometre, sixty three three by four kilometre. तो मुकुल फिफ्टीन डेज में क्या कितना वॉक करता है, sixty three three by four kilometre. इसी तरह से ये क्वेश्चंस आपको अपनी फेयर नोटबुक में करने हैं। आपका सिक्स चैप्टर कंप्लीट हुआ। Thank you, have a nice day.